वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services। दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की सीरीज़ देख रहे थे और यहाँ पर हमने विटामिन पढ़ना स्टार्ट किया था, जिसमें हमने पोषक तत्वों के अंतर्गत खनिज, कार्बोहाइड्रेट और विटामिन इन सब के बारे में जाना था। इसके बाद आज हम जो टॉपिक देखने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में हर बार इससे एक से दो प्रश्न एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। अगर आप previous year question paper solve करेंगे तो साइंस के सेक्शन में विटामिन से दो से तीन सवाल आपको प्रीवियस ईयर में मिल जाएंगे एक ही पेपर में। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको पूरा अच्छे से पढ़ना है। यहाँ पर आज हम देखेंगे विटामिन का नाम, उसका स्रोत, उसकी आवश्यकता और उसकी कमी से होने वाला रोग। कमी से होने वाला रोग एग्जाम में हर बार पूछा जाता है, ठीक है। या तो ये जोड़ी मिलान में पूछ लेते हैं या फिर इंडिविजुअल एक किसी विटामिन से होने वाला रोग, या फिर रोगों के नाम दे देंगे और पूछेंगे किस विटामिन से होता है, ठीक है। तो अलग-अलग तरीके से प्रश्न पूछते हैं, पर पूरा प्रश्न जो है पूछा ही जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले विटामिन ए के बारे में जानें तो विटामिन ए किस किस चीज़ से आपको मिलता है। दूध आप पियेंगे तो विटामिन ए की प्राप्ति होगी, मक्खन खाएंगे तो विटामिन ए मिलेगा, जो लोग अंडा खाते होंगे उनको विटामिन ए मिलता होगा, गाजर में विटामिन ए भर भर के होता है, भरपूर मात्रा में होता है, कॉड लिवर, कॉड लिवर में होता है, कॉड लिवर जो ऑयल होता है उसमें विटामिन ए की भरपूर मात्रा होती है। इसके अलावा थोड़ा बहुत टमाटर में भी पाया जाता है, कद्दू में भी होता है, हरी पत्तेदार सब्जियों में भी होता है, ठीक है। तो ये सारे जो हैं विटामिन ए के स्रोत हैं। इसके अलावा पपीता जो है उसमें भी विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। तो कुछ फ्रूट्स आदि भी होते हैं जिसमें विटामिन ए मिलता है। ये जो विटामिन ए है ये सामान्य वृद्धि के लिए आवश्यक है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो आवश्यक है ये है आँखों के लिए। आँखों की रोशनी, आँखों की त्वचा, इसको स्वस्थ रखने के लिए विटामिन ए की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। इसलिए ही विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। रतौंधी मतलब कम दिखना, रात में ना दिखना, ठीक है। तो रतौंधी रोग जो है विटामिन ए की कमी से होता है। और जो दांतों की अनियमित वृद्धि होती है वो भी विटामिन ए की कमी से होती है। तो ये विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग हैं, दोनों याद रखें। किस किस चीज़ में पाया जाता है एक आपको मोटा मोटा आइडिया लग गया होगा। इसके बाद बात करें विटामिन डी, तो विटामिन डी आप सबने सुना होगा कि हमें सूरज की रोशनी से विटामिन डी मिलता है, ठीक है। हमारा शरीर स्वयं विटामिन डी बना लेता है जब हमें सूरज की रोशनी मिलती है। इसके अलावा विटामिन डी सूरज की रोशनी के अलावा और कहाँ कहाँ से मिलता है तो ये देखते हैं। पनीर में विटामिन डी मिलता है, मक्खन से, दूध से, हरी सब्जियों से, मछली यकृत तेल से, ठीक है। मछली के यकृत का जो तेल होता है, ऑयल होता है, उसमें भी विटामिन डी पाया जाता है, और धूप से, तो सूर्य की रोशनी हो गई। विटामिन डी का काम क्या है? हमारी हड्डियों को ये मजबूत करता है। जिनमें विटामिन डी की कमी होती है ना, जिन लोगों में भी, उनकी हड्डियाँ मजबूत नहीं होती, उनको कहीं जोड़ों का दर्द होता है, कहीं स्पाइनल कॉर्ड का दर्द होता है, तो ये विटामिन डी की कमी से होता है।
और दांतों का बनना, दांतों का बनना जो हमारे दांत है वो भी हड्डी ही है एक प्रकार की, तो दांतों का बनना भी विटामिन डी से ही होता है। अब विटामिन डी की कमी से रोग कौन सा होता है? रिकेट्स। रिकेट्स जो है विटामिन डी की कमी से, डी आर से याद कर सकते हैं, विटामिन डी से रिकेट्स हो जाता है, ठीक है। और ए आर भी जरूर याद रखें या फिर आर ए से याद कर लें कि जो रतौंधी है वो विटामिन ए की कमी से हो जाता है। क्लियर है? यहाँ तो यहाँ तक अभी हमने देखा विटामिन ए और विटामिन डी। अगला विटामिन है विटामिन ई। विटामिन ई जो है, ई वनस्पति तेल में पाया जाता है। पालक में बहुत भरपूर मात्रा में विटामिन ई मिलता है। सलाद में होता है, शलजम के पत्ते में होता है। तो जो हरी पत्तेदार सब्जियां हैं, इसके अलावा दूध, दही, मक्खन, इन सब में मिलता है। जैसे हरे शलजम के पत्ते हो गए, मक्खन हो गया, दूध हो गया, साबुत हो गया, अनाज, नट जो नट्स वगैरह होते हैं, बीज हो गए, पत्तेदार सब्जियां, इन सब में विटामिन ई मिलता है। विटामिन ई क्या करता है, आपके बालों आदि को बहुत अच्छा रखता है। जो बाल होते हैं आपके, ठीक है, हेयर्स की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है। इसलिए आपने देखा होगा जो लड़कियां होंगी वो अलग से विटामिन ई को अपने हेयर्स पे अप्लाई करती हैं, अपनी स्किन पे अप्लाई करती हैं, ताकि उनके हेयर्स की ग्रोथ अच्छी हो, शाइनी हेयर्स उनको मिले। तो ये ऊपर से लेती हैं। लेकिन अगर जो अच्छे से खाता हो, दूध, दही, मक्खन आदि खाता हो, हरी पत्तेदार सब्जियां खाता हो, तो उसके बाल वैसे भी अच्छे रहते होंगे। अब ये कम क्या काम क्या करता है, कोशिका झिल्ली का संरक्षण करता है, रेड ब्लड सेल्स का निर्माण करता है। तो विटामिन ई ये काम करता है। इसके बाद विटामिन के के बारे में जानते हैं। विटामिन के, विटामिन के मिलता है गोभी में, फूल गोभी में, पालक में और अन्य हरी पत्तेदार सब्जियों में, अनाज में, सोयाबीन में। विटामिन के खून का थक्का जमने के लिए आवश्यक होता है और ये एग्जाम में बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, हजारों बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है, खून का रक्त का थक्का जमने के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक होता है, तो विटामिन के आवश्यक होता है। ये बहुत अच्छे से याद कर लें। और ये घावों से अत्यधिक खून बहना, ठीक है, खून का अगर थक्का नहीं जमेगा तो क्या हो जाएगा, घावों से खून बह जाएगा, खून की कमी हो जाएगी, ठीक है, और मृत्यु भी इंसान की हो सकती है। तो ये बहुत ज़्यादा आवश्यक विटामिन होता है, इसलिए हरी पत्तेदार सब्जियां खानी चाहिए। हरी पत्तेदार सब्जियों में विटामिन ए भी होता है, विटामिन ई भी होता है, विटामिन के भी होता है और विटामिन बी भी मिलता है। तो सब्जियां ज़रूर खाएं। इसके बाद है vitamin B one. B one जो विटामिन बी है इसके कई रूप होते हैं, B one, B two, B three, B twelve, ठीक है। तो जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उनको हम पढ़ेंगे। विटामिन बी वन की बात करें तो विटामिन बी वन जो है इसका रासायनिक नाम होता है थियामिन। थियामिन या फिर थायमिन भी कहीं कहीं आपको देखने मिलता है। तो जो विटामिन बी वन है ये कहाँ कहाँ मिलता है, समुद्री भोजन में मिलता है, दूध में, मांस में, मटर में, अनाज में और हरी सब्जियों में मिलता है, ठीक है। ये वृद्धि और विकास के लिए आवश्यक होता है। कार्बोहाइड्रेट से ऊर्जा मुक्त करना इसका काम होता है। और विटामिन बी वन की कमी से रोग एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है। विटामिन बी वन की कमी से हो जाता है बेरी बेरी रोग, बेरी बेरी रोग याद रख सकते हैं, B B, B one B B.
इसके बाद विटामिन बी टू है। बी टू का नाम है राइबोफ्लेविन। ये एग्जाम में पूछे जाते हैं इनके रासायनिक नाम। तो बी टू का नाम राइबोफ्लेविन है। ये मिलता किस चीज़ में है? खमीर में, अंडा में, मांस में और मटर में। शरीर की वृद्धि और लाल कोशिका जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं इनके उत्पादन में सहायक होता है। कार्बोहाइड्रेट से ऊर्जा मुक्त करना इसका काम होता है और इसके अलावा इसकी कमी से त्वचा रोग हो जाते हैं विटामिन बी टू की कमी से, और मंद वृद्धि होती है। वृद्धि जो है धीरे धीरे होती है, बहुत कम वृद्धि होती है, तो विटामिन बी टू। इसके बाद अगला हम जो देख रहे हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पर vitamin B three. Vitamin B three का रासायनिक नाम है नियासिन। नियासिन किस किस चीज़ में मिलता है? आपको साबुत अनाज में विटामिन बी थ्री मिलेगा, टमाटर से मिलेगा, आलू से मिलेगा, मांस और मछली से मिलेगा। ये क्या काम करता है? स्वस्थ त्वचा रखता है, पाचन और तंत्रिका जो तंत्र है उसको अच्छे से रखता है, ठीक है। और इसकी कमी से पेलाग्रा रोग हो जाता है, त्वचा, आहार नली और तंत्रिका तंत्र को ये प्रभावित करता है। आपने देखा होगा, आपको अगर मुंह में छाले हो जाते हैं तो आप बीकासूल कैप्सूल खाते हैं। बीकासूल कैप्सूल विटामिन बी से ही बनता है। तो ये क्या है? विटामिन बी जो है आपके पाचन को अच्छा रखता है। तो आपको अलग से कैप्सूल खाने पड़ते हैं ना विटामिन बी के, लेकिन अगर आप ऑलरेडी टमाटर, आलू ये सब साबुत अनाज अच्छे से खाएंगे, जो नॉन वेजिटेरियन है वो मांस मच्छी खाएंगे, तो उनको विटामिन बी थ्री की कमी नहीं होगी, ठीक है। तो ये नियासिन याद रखें किसके लिए, ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं याद करने के लिए कि अगर आपको छाले होते हैं, आपका पाचन तंत्र या तंत्रिका तंत्र अच्छा नहीं रहता तो आप विटामिन बी लेते हैं, ठीक है। तो पेलाग्रा रोग इससे होता है, ये ज़रूर याद रखें। इसके बाद है विटामिन बी ट्वेल्व। ये एग्जाम में बहुत बहुत बार पूछा जा चुका है विटामिन बी ट्वेल्व। ये दूध, अंडे और मछली में मिलता है। आरबीसी का बनना इसका काम होता है। ये आरबीसी को बनाता है, रेड ब्लड सेल्स को ये बनाता है। और रेड ब्लड सेल्स क्या होती हैं, अगर इनकी कमी हो जाए तो एनीमिया रोग हो जाएगा, हो जाएगा, ठीक है। खून की कमी से क्या रोग होता है? एनीमिया रोग होता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया रोग हो सकता है। इसके बाद विटामिन सी सबसे ज़्यादा एग्जाम में जो प्रश्न पूछा जाता है विटामिन ए से, विटामिन सी से, ठीक है। इसके अलावा विटामिन के से भी एग्जाम में बहुत प्रश्न पूछे गए हैं और विटामिन बी वन से। तो विटामिन सी से बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है और इसका स्रोत बार बार पूछते हैं, ठीक है। कभी आपको ऑप्शन में नींबू मिल जाएगा, तो जो भी खट्टे पदार्थ है ना, जो जो भी आप खाते होंगे खाने वाली चीज़ें, उसमें आपको खटास मिले, खट्टी चीज़ मिले तो समझ जाना विटामिन सी है। तो विटामिन सी किस किस चीज़ में मिलता है? भरपूर मात्रा में आंवला में विटामिन सी होता है, सबसे ज़्यादा नींबू में विटामिन सी होता है, आंवला नींबू में बहुत होता है विटामिन सी। इसके अलावा चूना में, अनानास में, अनानास में भी हल्का सा खट्टा होता है, ठीक है। संतरे में, तरबूज में, हरी मिर्च में, टमाटर में, गोभी में, सलजम, गाजर, हरा पुदीना, अमरूद, ठीक है, इन सब चीज़ों में जो है विटामिन सी होता है। विटामिन सी क्या करता है? आपकी स्किन को बहुत अच्छा रखता है, आपकी स्किन को ग्लोइंग रखता है, आपकी स्किन को बहुत अच्छा सा रखता है। तो विटामिन सी किस किस चीज़ में सहायक होता है? स्नायु बंधन में, टेंडस में, अन्य सहायक ऊतकों और रक्त वाहिकाओं का रखरखाव करने में ये आवश्यक होता है। विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग पूछते हैं। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। इसके अलावा मसूड़े सूज जाते हैं और खून आने लगता है, तो ये स्कर्वी रोग जो है विटामिन सी की कमी से होता है, ये चीज़ ज़रूर याद रखें।
विटामिन सी किस किसमें मिलेगा आपको? आंवला, नींबू। सबसे ज़्यादा आपको आंवला, नींबू, संतरा, ये तीन ऑप्शन एग्जाम में बहुत देखने को मिलते हैं, तो ये याद रखिए चीज़ें। इसके अलावा हरी मिर्च, टमाटर, गोभी, सलजम, इन सब चीज़ों में मिलता है। तो यहाँ पर हमने विटामिन देखे, विटामिन के स्रोत देखे, आवश्यकता देखी और साथ ही साथ उसकी कमी से होने वाले रोग देखे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको बहुत अच्छे से ज़रूर पढ़ें। इसके बाद जल के बारे में जानते हैं। अगला पोषक तत्व है जल। जल भी एक पोषक तत्व है और ये हमारे शरीर के वजन का लगभग सत्तर प्रतिशत होता है, यानी कि हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा पानी ही है भाई, सत्तर प्रतिशत जल है, बाकी की और चीज़ें हैं, red blood cells, white blood cells, plasma, बाकी की ये सारी चीज़ें हैं। हमें भोजन के जटिल अणुओं को तोड़ने और पूरे शरीर में भोजन, रसायन गैसों के परिवहन के लिए जल की आवश्यकता होती है, इसलिए कहते हैं खूब पानी पियो, बार बार पानी पियो। दिन में कम से कम पाँच से छः लीटर पानी पीना ही चाहिए स्वस्थ रहने के लिए। यह जैव रासायनिक प्रतिक्रियाओं के माध्यम से माध्यम के रूप में कार्य करता है। मूत्र एवं पसीने के रूप में शरीर के अवशिष्ट पदार्थों को ये बाहर निकालने के लिए आवश्यक होता है। अपर्याप्त जल के सेवन से निर्जलीकरण की स्थिति बनती है, डिहाइड्रेशन हो जाता है। अगर आप कम पानी पियेंगे तो आपको डिहाइड्रेशन हो जाता है और ये फिर आपको अलग से बॉटल चढ़वाई जाती है, बॉटल आपको चढ़ा के जो है ग्लूकोज चढ़ाया जाता है। तो अच्छे से खूब पानी पीना चाहिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभ आवश्यक है, लाभदायक है। इसके बाद हम खनिजों का नाम, स्रोत और आवश्यकता देखेंगे। खनिज यानी कि जैसे कि आयरन हुआ, कैल्शियम हुआ, फास्फोरस, इनके बारे में देखेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आपसे भी चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। मोर अपडेट्स के लिए Online Exam Preparation का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा study for civil services के कोई भी आप पेड ग्रुप लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गए डिटेल को फॉलो कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिए गए हैं, उन पर आप कॉल करेंगे तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। और जो uppsc prelims का एग्ज़ाम है, pre 2023 का एग्ज़ाम है, इसके लिए क्रैश कोर्स ऑलरेडी स्टार्टेड है। पचास दिन से इस बचे हैं। अगर अभी भी आप मेहनत करना चाहते हैं, मेहनत करके अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं, आठ से दस घंटे पढ़ने की आप में क्षमता है तो आप ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। सात सौ अस्सी पेज का इसमें मटेरियल मिलेगा, पेड क्विज मिलेंगे, टेस्ट सीरीज़ मिलेगी और बस इतना पढ़ के करंट अफेयर भी यहीं पर दिया जाएगा आपको, पूरे एक साल का अपडेटेड करंट अफेयर, सारा मिसलिनियस का डेटा, बजट आदि सब कुछ यहीं पर मिलेगा। तो अगर आप ये ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं, समय अभी भी है, अभी भी आप तैयारी कर सकते हैं और कट ऑफ क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो इसको ज्वाइन करने के लिए भी आप डिस्क्रिप्शन को फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा UPSC, uppsc EPFO, EPFO का आज से बैच स्टार्ट हो रहा है पच्चीस मार्च से। अगर जो लोग भी इसको ज्वाइन करना चाहते हैं, जो एग्ज़ाम देने वाले हैं ईपीएफओ, एपीएफसी का, uppsc ये वाला एग्ज़ाम कराती है, तो अगर आप ये एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो पेड ग्रुप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। पच्चीस मार्च से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर सत्तर दिनों की तैयारी में आप आराम से जो है पूरा सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं, जो आपको सिलेबस दिया गया है ऑफिशियल सिलेबस के अकॉर्डिंग इस कोर्स को डिज़ाइन किया गया है। तो उसको ज्वाइन करने के लिए भी आप डिस्क्रिप्शन की में जो कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं उन पर कॉल करके पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं।
और चैनल के साथ जुड़े रहें, आपको जो वीडियोज़ हैं लगातार आपका सिलेबस कंप्लीट करवाया जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। Thank you for watching this video. मस्त रहें, स्वस्थ रहें, पढ़ते रहें। Thank you so much.